Hello guys, good morning और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई video में। क्या आपको पता है आपकी गाड़ी भी आपसे बातें करती है? अगर आपको जानना है कैसे, तो इस video में अंत तक बने रहे, आपको सारी उसकी भाषाएं मैं आपको समझा दूंगा। तो आपकी गाड़ी आपको कुछ signals देती है, कुछ इंडिकेशंस देती है, उसके ज़रिए आपको कैच करना रहता है कि आपकी गाड़ी आपसे क्या कहना चाह रही है। और किसी भी बड़े फॉल्ट से होने से पहले अगर आप उन चीज़ों को समझ गए तो आप काफ़ी मोटे खर्चे से बच सकते हैं। तो सबसे पहले इन चीज़ों को समझने का आपका एक ज़रिया है आपकी गाड़ी में जो आपकी आंखों के सामने दिया होता है, वो है आपका instrument cluster, जिसमें आपका आरपीएम मीटर, टेकोमीटर जिसे बोलते हैं, और speedometer, आपका एमआईडी वगैरह, ये सब कुछ दिए होते हैं। तो एक तो ये तरीका है इसे समझने का, और एक दूसरा तरीका है गाड़ी के इंजन बिहेवियर से। बोलते हैं ना, जैसे कि कोई कुछ लोग होते हैं जो गाड़ी की चाल देख के समझ जाते हैं, गाड़ी की इंजन की आवाज़ देख के समझ जाते हैं कि गाड़ी कैसी चल रही है, गाड़ी में क्या दिक्कत है। तो उस चीज़ के ऊपर कोई एक नई video बनाएंगे, अलग video बनाएंगे, वो बहुत बड़ा एक टॉपिक है, उसे समझाने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा। लेकिन इस video में मैं बात करने वाला हूँ आपसे एमआईडी के सारी warning lights के बारे में, जो गाड़ी आपको दिखाती है और उनका क्या यूज़ होता है और कैसे आप उन्हें आइडेंटिफाई करके आप अच्छे खासे मोटे खर्चे से बच सकते हैं और अपनी गाड़ी की काफ़ी अच्छी मेंटेनेंस कर सकते हैं। सबसे पहले तो गाड़ी की चाबी है मेरे हाथों में, अभी मैंने इसे लगाया नहीं है और मैंने केवल ब्रेक पेडल को अपने प्रेस किया और आप यहाँ सामने देख सकते हैं कुछ चीज़ें गाड़ी पहले ही शो करने लग गई। फॉर एग्जांपल, आपको जो एक नंबर सा शो हो रहा है वो है ओडोमीटर, ओडो की रीडिंग आपकी कि आपकी गाड़ी कितनी चल सक चल चुकी है। तो मेरी गाड़ी अभी दस हज़ार एक सौ सात किलोमीटर चली है, ज़्यादा नहीं चली है। दूसरी चीज़, आपको एक लाइट ब्लिप होता हुआ दिख रहा होगा, एक ताले सा दिख रहा होगा, एक लॉक और गाड़ी पीछे है, उसका जो साइन है उसका मतलब है आपका जो इंजन इमोबिलाइज़र है वो एक्टिवेट है। इंजन इमोबिलाइज़र एक्चुअली क्या करता है कि आपको गाड़ी को चोरी होने से आपको बचाता है। जो की है, अगर आपकी गाड़ी में कोई मैचिंग की भी लगाता है तो उसके अंदर का जो सेंसर है अगर वो मैच नहीं हो पाता है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तो ये सेफ्टी के लिए काफ़ी एक अच्छा फीचर है। अगर गाड़ी बंद करने के बाद ये वाला लाइट आपका ब्लिप कर रहा है तो आपकी गाड़ी सेफ है, don't worry, आप बिल्कुल निश्चिंत होकर गाड़ी को छोड़ के जाइए और लॉक ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी लगाते हैं चाबी को इसके स्विच में और ऑन कर लेते हैं। तो अभी मैंने एक बार घुमाया है, ये ऑन नहीं हुई। दूसरी बार घुमाने के बाद कुछ इस तरीके से बहुत ही शानदार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर टाटा टियागो का स्पेशली निकल के आता है। अब नई गाड़ियों में बहुत सारे फीचर अलग हो सकते हैं हाई एंड वेरिएंट में, लेकिन एक नॉर्मल गाड़ी में जितने warning lights आपको मिलने चाहिए या दिखने चाहिए वो सारे लगभग इस गाड़ी में दिए हुए हैं। तो मुझे समझाने में काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा और आप अपनी गाड़ी में भी सेम इन्हीं साइंस को देख के इंडिकेट कर सकते हैं। हाँ, इनकी पोजीशंस थोड़ी चेंज हो सकती है, लेकिन जो साइन है, फॉर एग्जांपल बैटरी का जो साइन है हर गाड़ी में ऐसा आएगा, आपका जो ये वाली लाइट का साइन है हर गाड़ी में आपको वैसे ही आएगा। तो हम एक एक करके इन साइंस की बात करेंगे। पहले तो इस तरीके के साइंस की बात कर लेंगे जो कि आपको एक बार चाबी ऑन करने के बाद इंजन स्टार्ट करने से पहले दिखाई देते हैं। उसके बाद दूसरे उस तरीके के साइन होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये चालू करने के बाद कुछ साइंस यहाँ पे बंद हो गए, यहाँ पे आप देखेंगे ये बंद हो गए। तो उन साइंस की बात हम थोड़ा सा आगे चल के करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो वार्निंग लाइट दिखाई दे रही है वो वार्निंग लाइट है ये वाली, जिसमें से एक थोड़ा अलादीन का चिराग सा बना हुआ है और उसमें से कुछ बूंदें टपक रही है। तो इस वार्निंग लाइट को अगर आप देखते हैं तो पहली बात तो जैसे ही आप गाड़ी का इंजन स्टार्ट करेंगे ये वाली लाइट बंद हो जाएगी। अगर आपकी गाड़ी लाइट बंद नहीं होती है तो इसका मतलब है कि ये जो बूंद है ये आपके इंजन ऑयल की बूंद है और उसका प्रेशर कहीं ना कहीं कम ज़्यादा है। हालांकि इसको ऑन करने के बाद भी आपकी गाड़ी दो चार किलोमीटर चल सकती है, ज़्यादा ही चल जाएगी कई बार, इतना तो चली जाएगी कि आप नियरेस्ट सर्विस सेंटर में पहुंच जाए और जितनी जल्दी हो सके आप अपने नियरेस्ट सर्विस सेंटर में जाके अपनी इंजन को जो है या गाड़ी को चेक करवा लें कि कहाँ पर क्या फॉल्ट आ रहा है। दूसरी चीज़ जो आपको गाड़ी के ऊपर ये एक पाना बना हुआ दिख रहा है, एक टूल बना हुआ दिख रहा है, इस वाली लाइट का मतलब है कि आपकी जो आपका जो इंजन मैनेजमेंट सिस्टम है, इंजन मैनेजमेंट सिस्टम बोले तो गियर और इंजन को मैनेज करने वाले जितने भी प्लग सेंसर वगैरह जो भी हैं, वो उन चीज़ों में कोई माल फंक्शन है, कोई दिक्कत है कि चलती गाड़ी में ये वाली लाइट ऑन हो जाती है तो आपको तुरंत सर्विस सेंटर में या किसी मैकेनिक को दिखाने की ज़रूरत है। कोई बड़ा माल फंक्शन आपके उसमें हुआ है और अगर आप जल्दी ही इस चीज़ को रिजॉल्व नहीं करवाएंगे तो आपकी गाड़ी आपको बड़ा खर्चा दे सकती है। अगली लाइट जो येलो कलर की उसके नीचे ही दिख रही है, उस उस गाड़ी का मतलब है कि आपके इंजन के अंदर कुछ माल फंक्शन हुआ है। ये गाड़ी यूजुअली जैसे ही आप गाड़ी को स्टार्ट करेंगे ये ऑफ हो जाएगी, लेकिन अगर ये ऑफ नहीं हो पाती तो आप समझिए कि आपके इंजन के अंदर कोई माल फंक्शन हुआ है। या तो आप थोड़ी देर गाड़ी को बंद करें, उसे नॉर्मल अपना टेम्परेचर में आने दें, उसके बाद वापस से चालू करें, या फिर आप जल्दी से जल्दी अपने मैकेनिक को दिखा लें तो आप इन्हें बंद कर सकते हैं और आपकी गाड़ी को भी आप सेफ रख सकते हैं, ठीक है। और यूजुअली कई बार ये होता है कि ये लाइट्स कई बार प्रोग्रामिंग में दिक्कत के कारण भी चालू हो जाती है। तो प्रोग्रामिंग में दिक्कत ईसीयू जो है, मतलब आपकी गाड़ी जो है कई बार समझदार होती है, अपने आप ठीक करने की कोशिश करती नहीं होता तो फिर आपको सर्विस सेंटर में ले जाना पड़ता है। तो वो एक नेक्स्ट लेवल का इशू है, तो उसे उसके बारे में आप ज़्यादा दिमाग मत लगाएं। आप केवल बेसिक सी जो चीज़ें हैं उन्हें सीख लें, वही आपके काफ़ी ज़्यादा काम में आ सकती हैं। अगली ये जो इंडिकेशन है ये बैटरी का इंडिकेशन है। ये बैटरी बोले तो इस समय जब मेरी जब आपकी गाड़ी केवल बैटरी से पावर लेती है और इसे चार्ज नहीं करती है, तब ये वाली जो लाइट है वो आपकी जलती रहेगी। जैसे ही आप अपने इंजन को स्टार्ट कर देंगे तब ये वाली लाइट जो है आपकी बंद हो जाएगी। मीन्स जो अल्टरनेटर है आपका वो बैटरी को पावर देना शुरू कर रहा है और साथ ही साथ वो अल्टरनेटर आपके सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को भी पावर दे रहा है। तो अगर आपकी ये वाली लाइट इंजन स्टार्ट करने के बाद भी जल रही है तब आप थोड़ा बैटरी में आपके कोई इशू है या आपके अल्टरनेटर में कोई इशू है, जल्दी से जल्दी आपको दिखा लेना चाहिए अपने सर्विस सेंटर में। तो ये जो चार लाइट मैंने आपको बताई, ये जैसे ही आप अपने इंजन को स्टार्ट करते हैं ये वाली लाइट्स ऑफ हो जाती हैं। और आपको आ, मैं करके दिखाता हूँ। ये मैंने अपने इंजन को स्टार्ट किया और वो लाइट्स आप देखेंगे कि ऑफ हो गई। मीन्स सारे फंक्शन जो है प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। अब मैं इसे बंद कर देता हूँ, फिर एक बार और हम चालू करेंगे और इस वाले एरिया में जो भी लाइट्स आपको जलती हुई दिख रही हैं उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहली लाइट तो आपको सीट बेल्ट की दिख रही है। जैसे ही आप सीट बेल्ट लगा लेंगे तो आपके सीट बेल्ट की जो लाइट है वो बंद हो जाएगी। मतलब ये आपको इंडिकेट करती है कि प्लीज़ ड्राइविंग करते समय आप सीट बेल्ट लगा के रखें। और आजकल की गाड़ियाँ तो इतनी एडवांस, इतनी बेहतरीन हो गई हैं कि जैसे ही आप गाड़ी को चलाते हैं गाड़ी बीप करना शुरू कर देती, पी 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 पी, तो आपको थोड़ी इरिटेशन होती है। और उस इरिटेशन के फ़ायदे ये हैं कि आपको सीट बेल्ट लगाना ही पड़ता है। हालांकि लोगों ने कई हैक्स ढूंढ लिए हैं आजकल कि भाई साहब या आपका जो सीट बेल्ट का होल्डर है इसमें कुछ फंसा देंगे तो वो बंद हो जाता है। तो आप उस इरिटेशन से शॉर्ट टाइम में तो बच जाएंगे, लेकिन लॉन्ग रन में आपके एक्सीडेंट होने पे आपको कौन बचाएगा। तो प्लीज़ इस तरीके की हरकतें ना करें और आप हमेशा ड्राइविंग करते समय अपना सीट बेल्ट ज़रूर लगा के रखें। और साथ ही साथ अपनी पैसेंजर सीट पे जो भी आपका साथ में यात्री बैठा है तो उसे भी सीट बेल्ट लगवा के रखें, ताकि इस एरिया में जो आपका एयर बैग आता है वो उसकी सेफ्टी कर सके। बिना सीट बेल्ट के आपका एयर बैग किसी काम का नहीं है। अगर आप ना मर रहे होंगे तो मर जाएंगे अगर आपने सीट बेल्ट नहीं लगाया होगा। सो भगवान ना करे इस किसी के साथ ऐसा कुछ हो, लेकिन प्लीज़ बी सेफ।
अगली जो लाइट है वो ये वाली है। इस वाली लाइट का मीनिंग होता है कि आपके ब्रेकिंग सिस्टम में कोई इशू है। फॉर एग्जांपल गाड़ी अभी मेरी खड़ी है तो गाड़ी खड़ी होने के कारण जो हाइड्रोलिक ब्रेक है, जो गाड़ी के इंजन से रिलेटेड ब्रेक हैं, ये तो वर्क नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेरा हैंड ब्रेक भी इंगेज है। तो जैसे ही मैं हैंड ब्रेक को हटाता हूँ ये लाइट बंद हो जाती है, हैंड ब्रेक को इंगेज करता हूँ ये लाइट ऑन हो जाती है। इसका मतलब आप अपने ब्रेक से रिलेटेड कोई इशू है उसे जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करें। अब इस लाइट की खासियत यह है कि वैसे तो ये इंजन स्टार्ट करने के बाद भी ऑन रहेगी अगर आप हैंड ब्रेक लगा के रखें। जैसे ही आप इसको निकाल देंगे तो वो बंद हो जाएगी, लेकिन कई बार फिर भी हैंड ब्रेक निकालने के बाद भी ये वाली लाइट, ये जो आपकी लाइट दिख रही है, ये चालू रहती है। उसका मतलब ये होता है कि आपके जो ब्रेकिंग सिस्टम है या जो ब्रेकिंग लाइन है उसमें कोई मेजर फॉल्ट है, आप उसे ज़रूर चेंज चेक कर लें। और मैक्सिमम टाइम ये होता है कि जो आपकी ब्रेक पाइप है वो फट जाती है, तो उसे सर्विस सेंटर में जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करवाने की आवश्यकता होती है। अगली चीज़ आपको जो पीला पीला फ्यूल का इंडिकेटर दिख रहा है, तो भाई गरीब आदमी है यार <laughs> गरीब लोगों की गाड़ियों में हमेशा ये जलता रहता है और उन्हें अपनी गाड़ी में पूरा विश्वास होता है कि भाई मेरी गाड़ी चल लेगी। तो इस वाली लाइट को जलने ही देता हूँ, ठीक है। इस वाली लाइट के जलने के बाद भी गाड़ी आराम से सौ एक किलोमीटर चल जाती है। तो ये आपके लो फ्यूल का इंडिकेशन है। तो लगभग इस वाले और इस वाले सेक्शन में मैंने सारी लाइट्स को कवर कर लिया है, सारी warning lights को कवर कर लिया है। और जो एक यहाँ पे मोड की लाइट दिख रही है, ये है सिटी मोड, मतलब इसमें थोड़ी सी ज़्यादा पावर मिल जाती है। और यहाँ पर से आपका इको मोड ऑन होता है तो वहाँ पर इको लिखा हुआ जाता है, ठीक है। तो ये इको मोड की लाइट है। और इस वाले सेक्शन में आपकी थोड़ी सी और लाइट्स हैं कि फॉर एग्जांपल ये इंडिकेटर की आपको लाइट दिख रही होगी, ये राइट वाला इंडिकेटर है, ये लेफ़्ट वाला इंडिकेटर है। तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो राइट या लेफ़्ट के इंडिकेटर्स हैं वो ऑन हैं। तो उम्मीद है आप सही जगह पे उनका इस्तेमाल करेंगे। और कई बार जो लाइट्स हैं, ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये अब जिस स्पीड से ब्लिप कर रही है उस स्पीड से थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड से ब्लिप करने लगती है। उसका मतलब ये होता है कि आपका आगे या पीछे कोई एक साइड का इंडिकेटर बंद है, आप थोड़ा उसे जल्दी से जाके देख लें या उसे मैं चेक करवा के ठीक करवा लें। बाकी इस इस तरीके का एक ट्रायंगल होता है, इसे ऑन करेंगे तो आपकी चा, चारों हैजार्ड लाइट ऑन हो जाएगी और इस तरीके से कुछ एरो जलते हुए आपको दिखेंगे। तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो इमरजेंसी लाइट है कि आप दूसरे को इंडिकेट कर सकते हैं कि अब आ, मैं किसी किसी डेंजर जगह पे खड़ा हूँ, प्लीज़ मुझसे दूर चलें। इसका एक ही मीनिंग होता है, ठीक है। तो ये तो हो गई नॉर्मल लाइट्स के बारे में बात। अब हम बात करेंगे उस तरीके की लाइट की जो बंद हो जाती हैं। तो फॉर एग्जांपल आपको एक लाइट यहाँ पे दिख रही होगी, ये एबीएस की। तो इस वाली वार्निंग लाइट का मतलब है कि आपके जो एबीएस सिस्टम में कुछ गड़बड़ है। एबीएस सिस्टम मीन्स आप जब इमरजेंसी में ब्रेक करते हैं, हार्ड ब्रेकिंग करते हैं, तो आपके गाड़ी के टायर्स को एबीएस लॉक नहीं होने देता। अगर वो वाली वार्निंग लाइट आपकी ऑफ नहीं होती है तो इसका मतलब है कि आपके एबीएस में कोई दिक्कत है, आप उसे चेक करवा लें, ठीक है। अगली वार्निंग लाइट का जो मीनिंग है, ये एयर बैग की वार्निंग लाइट आ रही है। अगर ये वाली वार्निंग लाइट आपको दिखती है तो आपकी गाड़ी में जो भी एयर बैग हैं उनका सिस्टम जो है सही से वर्क नहीं कर रहा, आप उन्हें चेक करवा लें, उसका मतलब ये होता है। और अगली वार्निंग लाइट स्टीयरिंग की दिख रही है, इसका मतलब ये होता है कि स्टीयरिंग सिस्टम में कोई गड़बड़ी है तो वो वार्निंग लाइट ऑन रहती है, और अगर स्टीयरिंग सिस्टम में कोई गड़बड़ी नहीं है तो वो वार्निंग लाइट ऑफ हो जाती है, आपका स्टीयरिंग स्मूथली वर्क करता रहता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं। अगली चीज़ें इस तरफ आ जाते हैं तो एक वार्निंग लाइट आपको टेम्परेचर वाली दिख रही होगी। पहले टियागो में अच्छा खासा टेम्परेचर गेज आता था और वो पूरे टाइम इंडिकेट करता रहता था, लेकिन क्या पता कंपनी को कॉस्ट कटिंग का क्या सूझा, उसने वो टेम्परेचर गेज हटा दिया, लेकिन टेम्परेचर की एक वार्निंग लाइट ज़रूर दी है। तो उस वार्निंग लाइट का मतलब ये है, अगर ये रेड कलर में है तो आपके जो इंजन का कूलेंट का टेम्परेचर है वो ज़्यादा हाई हो गया है, आप गाड़ी को रोकें, गाड़ी के इंजन को थोड़ा सा ठंडा करें। ये बहुत ही रेयर केस में होता है, अगर कूलेंट की क्वालिटी ख़राब है या आपके कूलिंग सिस्टम में कोई दिक्कत है तब जाके ये समस्या आती है। बाकी एक सेम इसी कलर का इंडिकेशन किसी किसी गाड़ी में आता है, वो ब्लू कलर का होता है, उसका मतलब ये होता है कि आपकी गाड़ी का कूलेंट टेम्परेचर ज़रूरत से ज़्यादा लो है, आप इसे चेक करवा लें या कूलेंट को चेक करवा लें, ठीक है। तो ये मैंने लगभग सारी वार्निंग लाइट्स को कवर कर दिया है। अब कुछ चीज़ें और आती है जो एमआईडी के ऊपर आती है। वैसे मैंने एक एमआईडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिटेल वीडियो बना के रखा हुआ है टियागो के एमआईडी के लिए, ऊपर आई बटन में आपको शो हो रहा होगा, आप चाहें तो उसे जा कर के देख सकते हैं। बाकी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मैं आपको इधर बता दूं तो ये वाला जो साइन दिख रहा है आपको, इसके साइड में एक एरो दिख रहा है, उसका मतलब ये एरो जिस साइड में है, फॉर एग्जांपल ये लेफ़्ट साइड में है तो आपकी गाड़ी का जो फ्यूल कैप है वो लेफ़्ट साइड में है। ये वाला आपको फ्यूल मीटर दिख रहा है, कितना क्या फ्यूल है, वन बार है अभी मेरी गाड़ी में। यहाँ पर क्लॉक दिख रही है, दस बज रहे हैं अभी, और ये ऑडोमीटर है। क्लॉक की जगह आप यहाँ पर माइलेज भी देख सकते हैं और ऊपर ट्रिप वगैरह है, इस सेट बटन से आप उसे सेट कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ अगर आप देखें तो जैसे ही आप हेडलाइट को जलाते हैं, हेडलाइट को हाई बीम में जलाते हैं तो आपको एक इंडिकेशन यहाँ पे शो होता है। तो हाई बीम में रिकमेंडेबल नहीं है क्योंकि सामने वाली गाड़ी को आपसे ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, जब ज़रूरत हो तभी उसे जलाएं, अदरवाइज़ आप लो बीम का ही इस्तेमाल करें, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो ऊपर ये वाली खाली जगह दिख रही है, यहाँ पर गियर इंडिकेटर होता है। जब गाड़ी आप ऑन करके गियर में डालते हैं तब आपको वहाँ पर कौन सा गियर आपका इंगेज है वो शो होता है। इस तरफ एक टूल का इंडिकेशन होता है, वो सर्विस रिमाइंडर इंडिकेटर होता है। आपकी गाड़ी में ऑलरेडी सॉफ्टवेयर के द्वारा वो चीज़ फीड रहती है कि कितने किलोमीटर पे आपको सर्विस करानी है, तो वो वहाँ पे शो होता है। बाकी जैसे ही आप गेट वगैरह खोलते हैं, तो ये मैंने गेट खोला तो यहाँ पे आपको डोर इंडिकेटर शो होता है कि आपकी गाड़ी का कौन सा गेट खुला है। फॉर एग्जांपल ये ड्राइवर साइड का डोर खुला है तो यहाँ पे ड्राइवर साइड का शो हो जाएगा, पीछे का खुला है तो पीछे का, इवन बोनेट अगर खुला हुआ है सामने का तो वो भी शो हो जाएगा और डिक्की का भी इसमें शो हो जाता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा फीचर है। instrument cluster के मैंने सारी warning lights को आपको एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सी वार्निंग लाइट क्या इंडिकेट करती है और अब आपकी गाड़ी को आपको समझने में आसानी होगी। बाकी इतना ही था इस वाली video में। अगर video पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा जिन्हें इसकी ज़रूरत है। बाकी मिलेंगे अगले वाली video में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।